हेलो बच्चों, मैं आपका AR sir Keystone coaching centre का डायरेक्टर। आज हम लोग nlm का सेकेंड लेक्चर में Newton second law of motion पढ़ेंगे, यानी न्यूटन का सेकेंड लॉ हम लोग पढ़ेंगे। सेकेंड लॉ क्या क्या बताता है और किस किस चीज़ के बारे में बताता है और कौन कौन सा फॉर्मूला है जो हमें याद करना है और जिसको यूज करके हम लोग सवाल कर सकते हैं। देखिए बच्चों, यहाँ पर दिया हुआ है according to this law net external force on the body और system is equal to rate of change of momentum. ये लॉ ये कहता है कि किसी भी बॉडी में जो एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है, अगर मैं बात करूं ये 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 सब मिला के अगर मैं एक बॉडी मानूं, इसको सब कंबाइन करके एक बॉडी है, इसमें जो नेट एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है, बोल रहा है वो rate of change of momentum, यानी मोमेंटम के चेंज के बराबर होता है वो एक्सटर्नल फोर्स का वैल्यू, ये बात बोल रहा है वो। अब देखिए बोल रहा है direction of applied net external force direction of momentum, यानी पूरा बॉडी में जिधर नेट फोर्स का डायरेक्शन होगा, यानी मानिए इस पूरा बॉडी में इधर से फोर्स लग रहा है, इधर से, इधर से, इधर से, लेकिन सब कट कुट के नेट फोर्स इधर आ रहा है, तो उधर ही उसका मोमेंटम का भी डायरेक्शन होगा। ये कौन बोल रहा है? Second laws of motion. अब देखिए न्यूटन का लॉ, पहला लॉ हम लोग के फोर्स के बारे में बताया, दूसरा लॉ में हम लोग फोर्स को कैलकुलेट करेंगे और दूसरा लॉ यही बताता है किसी भी सिस्टम का, किसी भी बॉडी का जो नेट एक्सटर्नल फोर्स है वो उसका rate of change of momentum के बराबर होगा। अब देखिए direction of applied force, net external force बराबर डायरेक्शन ऑफ मोमेंटम। अब देखिए फॉर्मूला, इस अगर हम इसी स्टेटमेंट को उठा के फॉर्मूला बनाए तो बोल रहा है कि टोटल एफ एक्सटर्नल बराबर डीपी अपॉन डीटी, यानी इसका मतलब है change of momentum with respect to time, यानी initial momentum final momentum minus initial momentum by total time, final time minus initial time, यानी ये है डीपी और ये है डीटी। इसमें आपका फाइनल मोमेंटम में इनिशियल मोमेंटम माइनस कर दीजिए और इसमें जो फाइनल टाइम था उससे इनिशियल टाइम को माइनस, यानी यहाँ टोटल चेंज इन मोमेंटम है और ये चेंज इन टाइम है। जब हम इसको डिवाइड करते हैं तो ये एफ एक्सटर्नल निकल के आता है। बच्चों ये मैंने आपको बार बार सिखाया, इससे पिछला वाला लेक्चर में हम लोगों ने सवाल भी किया कि हम लोग मोमेंटम को कैलकुलेट कर रहे थे, मोमेंटम को हम लोग कैलकुलेट कर रहे थे एमवी से। अगर मैं बात करूं इनिशियल मोमेंटम तो हम लोग इनिशियल वेलोसिटी लेते थे, फाइनल मोमेंटम तो फाइनल वेलोसिटी ले रहे थे और फिर उससे उसको माइनस कर देते थे। तो हमें करना वही है, इसमें चेंज इन मोमेंटम और चेंज इन टाइम ये एक्स्ट्रा आ गया, जब हम इससे डिवाइड करते हैं तो एफ एक्सटर्नल निकल के आता है। अब देखिए if momentum of a body is constant then there may be external force. बोल रहा है अगर किसी बॉडी का मोमेंटम कांस्टेंट है तो भी उसमें एक्सटर्नल फोर्स हो सकता है। कैसे? लेकिन एक्सटर्नल फोर्स अगर हम बोले कि मोमेंटम कांस्टेंट है और एफ एक्सटर्नल फोर्स है, इसका मतलब एक्सटर्नल फोर्स तो है लेकिन एक्सटर्नल जो फोर्स है वो all over net force zero है। अगर मैं बात करूं एक बॉडी है, इधर अगर 20 न्यूटन फोर्स लग रहा है और अगर इसी दिशा में इधर 20 न्यूटन लग रहा है, तो इसमें एक्सटर्नल फोर्स तो है लेकिन नेट एक्सटर्नल फोर्स जीरो है। तो अगर किसी बॉडी का मोमेंटम कांस्टेंट है, इसका मतलब ये नहीं कि उसमें एक्सटर्नल फोर्स है ही नहीं, एक्सटर्नल फोर्स है लेकिन एक्सटर्नल फोर्स जीरो है ऑल ओवर रिजल्टेंट होने के बाद, मे और मे नॉट बी जीरो। देखिए, but resultant of that external force must be zero. If net external force on a body is non zero, अगर किसी बॉडी में ऑल ओवर जो नेट एक्सटर्नल फोर्स लग रहा है अगर वही नॉन जीरो है, यानी काट कूट के इस बॉडी में जो फोर्स लग रहा है चारों तरफ से काट कूट के अगर जीरो नहीं हो रहा है, इसका मतलब यह है कि इसका मोमेंटम जो है कभी कांस्टेंट होगा ही नहीं, मोमेंटम भी चेंज होगा। यानी एक्सटर्नल फोर्स अगर है और नॉन जीरो फोर्स है तो उस बॉडी का मोमेंटम चेंज होगा, उस बॉडी का मोमेंटम फिक्स नहीं रहेगा। अब देखिए यहां पर है if net if momentum of a body is constant, अगर मोमेंटम कांस्टेंट है देन वेलोसिटी मे और no may not be constant. अगर हम लोग बोल रहे हैं कि जैसे m और v ये मोमेंटम को बताता है, अगर मैं बोलूं कि मोमेंटम जो है कांस्टेंट है, मैं एक बॉडी का बात करूं, यहां पर ये बॉडी है, अगर इस बॉडी का मैं बात करूं, इस बॉडी है दो केजी का और इसका वेलोसिटी है चार, इसका मोमेंटम हो गया कितना, आठ आई कैप, ठीक है। अगर मैं बोलूं इसका मोमेंटम जो है नेक्स्ट एक, इसी को अगर हम आगे ले जाते हैं और हम इसका आठ मीटर पर सेकंड कर दिए इस बार स्पीड, और हम मास घटा दिए, इस बॉडी का मास हम घटा के कर दिए एक केजी, तो भी मोमेंटम क्या हो गया, आठ। तो यहां क्या बोल रहा था इस सेंटेंस कि अगर मोमेंटम जो है कांस्टेंट है आठ आई कैप आठ आई कैप, तो वेलोसिटी को कांस्टेंट रखना जरूरी है, ऐसा नहीं है। वेलोसिटी मोमेंटम और जो मोमेंटम है वो वेलोसिटी और मास दोनों पर निर्भर कर रहा है, यानी मास घटेगा तो भी मोमेंटम घटेगा, वेलोसिटी घटेगा तो भी मोमेंटम घटेगा। अगर मास और वेलोसिटी को अगर हम इक्वली लेके चलेंगे, आगे पीछे करेंगे, तो उसमें हमारा मोमेंटम कांस्टेंट हो सकता है, तो ये जरूरी नहीं है। अब देखिए यहां पर है कि if momentum of a body constant then velocity may or may not be constant. If momentum of a particle, अगर मैं एक पार्टिकल का बात करूं जिसका मास को नहीं बदल सकते हम लोग, अगर momentum particle is constant then velocity must be constant. Particle का मतलब यह है, ये पार्टिकल है, ये पार्टिकल है, इसका मास फिक्स है और उसका भी मास फिक्स है, तो अगर हम मोमेंटम कांस्टेंट रखें मतलब वेलोसिटी को भी कांस्टेंट रखना पड़ेगा। देखिए अब यहां पर जो है, यहाँ जो फॉर्मूला है एफ एक्सटर्नल बराबर डीपी बाई डी टी। आपको पता है हम लोग पी जो है वो मास और वेलोसिटी से का ही प्रोडक्ट है। तो मैं बात करूं एफ एक्सटर्नल बराबर D M V by D T, ये एम वी हमने पी को लिख दिया, पी, पी मतलब एम वी। अब देखिए, अब अगर हम बोलेंगे कि अगर हमारा जो चेंज हो रहा है यानी मोमेंटम बदलेगा, तो मोमेंटम बदलने के लिए या तो मास को बदलना पड़ेगा या तो वेलोसिटी को बदलना पड़ेगा। एक बार मास बदलते, एक बार वेलोसिटी बदलते। अगर हम मास को बदलेंगे तो हम लिखेंगे V D M by D T, यहाँ वेलोसिटी कांस्टेंट है और D M by D T मतलब, अ, final mass by minus initial mass. और अगर हम M D V by D T मतलब final velocity minus initial velocity. इसमें हम एक बार मास को कांस्टेंट किए और D V by D T लिखे, यानी यहाँ वेलोसिटी बदल रहा है, final velocity minus initial velocity. अब देखिए, और यहाँ पर हम क्या किए, जो है मास को बदल दिए। रॉकेट प्रोपोर्शन में ऐसे जैसे रॉकेट ऊपर जा रहा है तो धीरे धीरे ऑल ओवर रॉकेट का मास कम हो रहा है क्योंकि फ्यूल जल रहा है। तो यहाँ वेलोसिटी का अगर मैं कांस्टेंट रखूं और मास आगे पीछे करूं तो ये तो एफ एक्सटर्नल इसको दोनों। अब देखिए, अगर हम लोग मास को कांस्टेंट माने, इसमें, इसमें अगर हम मास को कांस्टेंट मानेंगे तो आपका जो है D M by D T क्या हो जाएगा, zero. D M by D T मतलब समझ रहे हैं आप, डी एम का मतलब final mass minus initial mass, ये चेंज है। तो फाइनल और इनिशियल मास ही जब बराबर है तो चेंज क्या हो जाएगा, यहां से जीरो आ जाएगा। और जब ये चेंज जीरो हो जाएगा तो आपका ये खत्म, तो F external M D V by D T, यानी अगर मास जीरो, मास अगर कांस्टेंट रहे तो उसके लिए ये वाला उड़ जाता है, ये वाला खत्म हो जाएगा, तो वही एफ एक्सटर्नल का फॉर्मूला आ जाएगा M D V by D T. अब देखिए M D V by D T आया। अब बात ये आपको पता है कि ये D V by D T क्या है, rate of change of velocity with respect to time. इसको हम लोग एक्सीलरेशन बोल रहे थे, आपको पता होगा, पढ़ाया गया होगा कि rate of change of velocity with respect to time, यही हमारा एक्सेलरेशन है। तो क्या मैं इसको हटा के ए अगर बैठा दूं तो एफ एक्सटर्नल बराबर एम ए, कब, जब मास कांस्टेंट रहे तो हम फोर्स को डायरेक्ट एम ए कर सकते हैं। अगर किसी भी बॉडी का मास कांस्टेंट है तो हम लोग डायरेक्ट उस बॉडी का फोर्स निकाल सकते हैं, मास को उसका ए से मल्टीप्लाई कर देंगे एक्सेलरेशन से। अगर ऐसा हो कि सर बॉडी का मास कांस्टेंट नहीं है, बॉडी का मास वेरिएबल है, यहां तो मास कांस्टेंट था, वी वेरिएबल था, एक जगह क्या करते हैं वेलोसिटी कांस्टेंट और मास को वेरिएबल। मास वेरिएबल किस किस में हो सकता है, रॉकेट में। जैसे रॉकेट ऊपर जा रहा है, आपको पता है धीरे धीरे उसका मास कम हो रहा है ऑल ओवर सिस्टम का, क्यों? क्योंकि तेल जल रहा है। कन्वेयर बेल्ट, जब कन्वेयर बेल्ट चलता है रॉक वगैरह लेके जो है उसमें धीरे धीरे कन्वेयर बेल्ट के ऊपर से धीरे धीरे गिट्टी वगैरह कभी कम होता है कभी ज्यादा होता है। अगर बात करें वाटर जेट, जो वाटर जेट है जो चलता है उसमें कभी वाटर कम होता है कभी ज्यादा होता है, तो ये इसमें क्या होता है मास वेरिएबल हो सकता है।
अब बोलूं अगर मास वेरिएबल है और वेलोसिटी कांस्टेंट है, मास अगर वेरिएबल वेलोसिटी कांस्टेंट तो ये वाला टर्म जीरो, ये जीरो मतलब वेलोसिटी कांस्टेंट है तो फाइनल वेलोसिटी इनिशियल वेलोसिटी करके जीरो, ये सब जीरो, तो M D V by D T करना हो, V D M by D T, ये कब करना है, जब आपको रॉकेट वाला सवाल रहेगा तब फॉर्मूला ये लगेगा, और जब नॉर्मल सवाल रहेगा जिसमें मास नहीं बदल सकता है, मास इनिशियल फाइनल सेम रहेगा तो ये फॉर्मूला लगेगा। और ये कब लगेगा, जब मास बदले तब ये लगेगा। तो बच्चों आप लोग इसको सबसे पहले नोट कीजिए और हम लोग क्लियर से तब समझ पाएंगे जब हम लोग इसका क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ठीक है बच्चों, नोट डाउन कीजिए। हाँ बच्चों, आप लोग नोट डाउन कर चुके होंगे। देखिए हम लोग Average Force अब देखेंगे। Average Force के लिए हमें नीड है delta P by delta P. ये डेल्टा पी है चेंज इन मोमेंटम, यानी फाइनल मोमेंटम से इनिशियल मोमेंटम को माइनस करना है, और जो टोटल टाइम इस मोमेंटम चेंज होने में जो समय लगेगा वो आपका डेल्टा टी है। जब इससे इसको हम लोग डिवाइड करेंगे तो एफ एवरेज निकलेगा। अगर हम बात करें सिर्फ हमको फोर्स का अगर मैग्नीट्यूड चाहिए तो हमको इसका ही भी सिर्फ मैग्नीट्यूड लेना होगा, तो फिर ये सिर्फ फोर्स एवरेज का मैग्नीट्यूड निकल जाएगा। इसका अलग से फॉर्मूला नहीं होता, इसका फॉर्मूला यही है, चेंज इन मोमेंटम निकालिए, टोटल टाइम जो टेकन हुआ उससे डिवाइड कीजिए, ये आपका काट के आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं और अच्छा समझ में आएगा। बोल रहा है कि ये एक ब्लॉक है, ये एक गाड़ी है, वैन है, आप जो मान लीजिए, इसका वजन है टोटल पांच केजी, ये दस मीटर पर सेकंड का स्पीड से इधर आ रहा है। कुछ देर बाद फिर हम उसी को ऑब्जर्व किए तो इसका स्पीड हो गया बीस मीटर पर सेकंड। देखिए यहां पर मास सेम रहेगा क्योंकि गाड़ी सेम है, लेकिन यहां पर ये जो स्पीड है दस मीटर पर सेकंड, यहां स्पीड है बीस मीटर पर सेकंड। टाइम दिया हुआ है आपको दो सेकंड। आपको पूछा है कि आपको Average Force निकालना है, यानी find Average Force। Average Force के लिए आपको फाइनल मोमेंटम चाहिए, इनिशियल मोमेंटम चाहिए, तभी डिफरेंस आएगा, और टाइम आपको दिया हुआ है। चलिए यहां पर हम मोमेंटम देखते हैं। जब हमारा बॉडी यहां है तब नहीं, जब हमारा बॉडी इस सिचुएशन में रखा हुआ है इधर, तब हम मोमेंटम देख रहे हैं। तो आपका जो फाइन इनिशियल मोमेंटम है वो इनिशियल मास और इनिशियल वेलोसिटी, यानी फाइव गुना टेन आपका हो गया fifty I cap. I cap क्यों? क्योंकि इस दिशा में आ रहा है। तो आपका जो इनिशियल मोमेंटम है, शुरुआती मोमेंटम पचास आई कैप आ गया। अब देखते हैं फाइनल मोमेंटम, फाइनल मास आपका ये मास तो वही है, फाइनल वेलोसिटी आपका हो गया बीस, यानी पी फाइनल बराबर एम गुना वी फाइनल, यानी पांच गुना बीस आपका हो गया हंड्रेड आई कैप। अब देखिए आपका जो डेल्टा पी निकलेगा, यानी जो चेंज कितना बदलाव आया मोमेंटम में, तो इधर आया मोमेंटम सौ, इधर आया पचास, तो फाइनल से मैं अगर इनिशियल को घटाऊंगा तो hundred I cap minus fifty I cap, आपका चेंज आ गया फिफ्टी आई कैप। यह आ गया आपका डेल्टा पी, मेरा ये आ चुका है, इसको निकालना है। अब हमें टाइम से डिवाइड करना है, जो कि दिया हुआ है दो सेकेंड। अब हम क्या करेंगे, पचास से हम दो को डिवाइड कर देंगे, यानी एफ एवरेज बराबर डेल्टा पी बटे डेल्टा टी। मैग्नीट्यूड निकालना है, वैसे भी माइनस में नहीं है तो पचास का पचास ही आएगा, डायरेक्शन काम नहीं आएगा क्योंकि सिर्फ हमें मैग्नीट्यूड, इसका मतलब सिर्फ हमें नंबर बैठाना है डेल्टा पी का, आई का वाई का भूल जाना है। अब हमें सिर्फ पचास बाई दो, ये दो क्या है, टाइम है, यहां दिया हुआ है ऑलरेडी आपको, तो आपका आ गया पच्चीस न्यूटन, ये आपका Average Force आ गया। फिर वही बात, Average Force लाने के लिए आपको मोमेंटम लाना होगा, मोमेंटम के लिए आपको ध्यान देना है कि वेलोसिटी में बदलाव होगा, कहीं कहीं मास में बदलाव हो जाएगा।
ऐसा भी हो सकता है कि फाइनल मास बदल गया हो सेम बॉडी का, जैसे रॉकेट प्रोपोर्शन में, जैसे रॉकेट धीरे धीरे ऊपर जाएगा तो मास भी कम हो जाएगा, क्योंकि उसमें फ्यूल जलेगा तो ऑल ओवर बॉडी का मास कम होगा। यहाँ पर मास सेम है तो हमारा वेलोसिटी बदला, वेलोसिटी बदला तो फाइनल ये आपका मोमेंटम आ गया, इनिशियल मोमेंटम ये हुआ, हमने इसको इससे घटा दिया और उसको टाइम से डिवाइड कर दिया, हमारा Average Force आ गया। अब देखिए एक और सवाल इसी प्रकार का सवाल लिया जाता है। देखिए यहां पर है an object of mass 5 kg is moving with speed 60 metre per second, if the retarding force is 25 newton is applied on this body या फिर on this object, then find time after this object will stop. बोल रहा है एक बॉडी है, वो आपका प-, 5 केजी का बॉल है, बॉडी है, कुछ भी मान लीजिए, वो 60 मीटर पर सेकंड से जा रहा है, उसको कोई रोकने का कोशिश कर रहा है और जो रोकने के लिए वो जो कोशिश कर रहा है वो आपका फोर्स है 25 न्यूटन फोर्स लगा रहा है, और फिर कुछ देर बाद धीरे धीरे वो जाके स्टॉप हो जाता है। जो बोल रहा है कि कितना देर बाद वो स्टॉप होगा, कितना समय लगेगा उस बॉडी को रुकने के लिए, यानी इस बार आपको टाइम पूछ रहा है, टाइम पूछ रहा है आपको, ये टाइम पूछ रहा है आपको, ये दिया हुआ है, ये दिया हुआ है, सर ये मुझे दिया हुआ नहीं है, ये आपको कहीं ना कहीं दिया, दिया हुआ है। इसके लिए सिर्फ आपको मास और वेलोसिटी चाहिए। मास दिया है, वेलोसिटी भी दिया है, फाइनल इनिशियल क्या होगा हम लोग देखेंगे। आपको टाइम पूछा है, Average Force भी दिया हुआ है आपको 25 न्यूटन, सब इसी के अंदर है। अब एक एक करके हम लोग निकाल रहे हैं। हम लोग बॉडी को समझ चुके हैं, ये क्या बोल रहा है कि एक बॉडी है 5 केजी का, वो जा रहा है, उसको रोकने के लिए हमने 25 न्यूटन फोर्स लगाया, इतना मीटर पर सेकंड से चल रहा है, कितना समय बाद रुक जाएगा। चलिए, मास जो है वो 5 केजी है, दिख रहा है इनिशियली, इनिशियल स्पीड है 60 मीटर पर सेकंड, 60 मीटर पर सेकंड। तो अगर मैं बात करूं पी इनिशियल यानी इनिशियल मोमेंटम, तो सर वही एम गुना वी 300, ये हमारा इनिशियल मोमेंटम आ गया। अब फाइनली क्या हुआ, फाइनली क्या बोल रहा है, बॉडी आपका स्टॉप हो गया है। बॉडी स्टॉप हो गया तो क्या मास गायब हो जाएगा? नहीं, मास है अभी भी, लेकिन वेलोसिटी क्या हो गया, फाइनल वेलोसिटी जीरो हो गया। अब हम दोनों को गुना करेंगे तो जो आपका सॉरी फाइनल आएगा, जो फाइनल मोमेंटम क्या हो गया आपका zero, final momentum zero, initial momentum इतना। मैं अगर चेंज निकालूंगा तो फाइनल माइनस इनिशियल यानी zero minus three hundred, minus three hundred आपका आ गया चेंज इन मोमेंटम। लेकिन Average Force निकालने के लिए हमें इसका मैग्नीट्यूड चाहिए। हम लोग क्या करेंगे, Average Force के लिए इसका मैग्नीट्यूड लेंगे, यानी माइनस थ्री हंड्रेड नहीं लेके हम लोग सिर्फ थ्री हंड्रेड लेंगे, और 300 को जब हम लोग डेल्टा टी यानी टोटल टाइम से डिवाइड करेंगे तो हमारा Average Force निकल के आएगा, जो कि ऑलरेडी गिवन है आपको कि इसका वैल्यू है 25 न्यूटन। तो क्या मैं बोल दूं 25 बराबर 300 बाई टी, तो टी आ जाएगा, या आपका इधर आएगा या इधर आके डिवाइड हो जाएगा, यानी टाइम हो गया आपका 300 बाई 25। अगर आप इसको कैंसिल आउट करते हैं तो आपका शॉर्ट फॉर्म होकर आ जाएगा 12 सेकेंड। हमने क्या किया, हम सिंपल फॉर्मूला वही लगा रहे हैं। ये इतना बड़ा आपको दिख रहा है लेकिन ये इतना टफ है ही नहीं। एक एक स्टेप को बारीकी से इसीलिए लिखा गया है ताकि आपको समझ में आए। ये दो लाइन का क्वेश्चन है, लेकिन दो लाइन में कब करना है, जब हम पूरा अच्छे तरीके से एक बार समझ जाए। आपको क्या करना है, सबसे पहले जैसे Average Force है माइंड में रखना मोमेंटम। मोमेंटम के लिए आपको change in momentum, momentum change कब होगा, जब मास बदलेगा फिर वेलोसिटी बदलेगा। जनरली क्या बदला जाता है, वेलोसिटी। फाइनल वेलोसिटी आपका जीरो हो गया तो ऑल ओवर मोमेंटम ही क्या हो गया, जीरो। यहां पर है मोमेंटम इतना, हमने इससे इसको फाइनल से जब इनिशियल यानी जीरो माइनस थ्री हंड्रेड कीजिएगा, आंसर आएगा आपका माइनस थ्री हंड्रेड, जो कि आपका चेंज इन मोमेंटम है। हमें Average Force निकालने का, Average Force का मैग्नीट्यूड पूछ रहा है तो मोमेंटम का भी मैग्नीट्यूड चाहिए, यानी थ्री हंड्रेड बाई टी हमें टाइम पूछा गया है, हमें Average Force दिया हुआ है, तो हम इसी को डायरेक्ट यहां बराबर हम लोग कर दिया इसको 25 न्यूटन। ये इधर जाएगा, ये इधर आएगा, कट के आपका हो जाएगा 12 सेकेंड। तो बच्चों Average Force में सिर्फ ये क्वेश्चन ही नहीं है, और भी कुछ क्वेश्चन है जो इससे और अच्छे क्वेश्चन है। आपको इसी प्रकार का क्वेश्चन का बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करना है, यही सवाल एज इट इज एग्जाम में आ जाते हैं। तो ठीक है बच्चों, आप लोग इसको नोट कीजिए, उसके बाद फिर हम लोग कुछ और क्वेश्चन करेंगे। चलिए बच्चों, कुछ और हम लोग एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, कुछ और सवाल है जो यहाँ पर लिखे हुए हैं, बस आपको सॉल्व करना है। सब डाटा यहाँ पर दिया हुआ है, लेकिन हमें इंपॉर्टेंट ये है कि हम लैंग्वेज से वो सबको बाहर कैसे लाए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। देखिए सब कुछ अगर ऐसे दे दिया जाए तो फिर कोई भी सॉल्व कर लेगा, लेकिन इस लैंग्वेज से हमें कैसे समझना है, क्या क्या डाटा इसमें छिपा हुआ है, वही इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ पर लिखा हुआ है an object of mass 5 KG. सबसे पहले आपको ये सब में कम ध्यान देना है, ये जो डाटा 5 केजी, 80, 25, इस सब में ज्यादा ध्यान देना है। यहाँ आपका दिमाग में आ जाना चाहिए कि मास 5 केजी है, moving with speed 80 metre per second, if retarding, उसको जो रिटार्ड करने के, रोकने के लिए जो फोर्स लगा रहा है 25 न्यूटन है, अप्लाई किया जा रहा है on this object, then find time, तो कितना समय बाद वो रुकेगा। ये वही क्वेश्चन है जो पीछे हम लोग किए, बस थोड़ा सा हम हेर फेर किए डाटा के साथ, वहां 60 था, यहाँ 80 कर दिए। आपको यही करना है कि इनिशियली मास ये है, वेलोसिटी इनिशियली 80 मीटर पर सेकंड है, तो इनिशियल अगर हम मोमेंटम निकालेंगे तो ये दोनों को गुना करेंगे तो 40 आए, 400 आएगा। अगर मैं फाइनली बात करूं, फाइनली बॉडी स्टॉप हो गया तो वेलोसिटी जीरो, तो फाइनल मोमेंटम जीरो। चेंज का बात करूं तो ये माइनस ये, यानी फाइनल माइनस इनिशियल, यानी चेंज इन मोमेंटम बराबर जीरो माइनस फोर हंड्रेड यानी माइनस फोर हंड्रेड, ये आपका चेंज इन मोमेंटम आया। अगर मैं Average Force का बात करूं तो Average Force जो है गिवन है आपको 25 न्यूटन, यह है गिवन है, टाइम पूछा गया तो मैं बोलूं Average Force बराबर डेल्टा पी का मैग्नीट्यूड बाय डेल्टा टी। आपको हमने ये 400 निकाल लिए, माइनस है लेकिन आपको लेना नहीं है मैग्नीट्यूड इसके लिए, तो हम लोग 400 बाई टाइम लिखे बराबर क्या लिख दिए 25, ये Average Force आपको दिया हुआ है। यहाँ ये जाएगा, ये यहाँ आएगा, यानी टाइम बराबर 400 बाई 25। इसको जब आप कैंसिल आउट करते हैं आपका आंसर आ जाएगा 80 बाई 5, और इसको सिंप्लीफाइड करने से हो जाएगा आपका 16 सेकंड यानी 16 सेकंड। इसको हम लोग क्या किए, कुछ भी नहीं, फाइनल स्पीड देखे, इनिशियल स्पीड देखे, फाइनल मोमेंटम, इनिशियल मोमेंटम, फिर हम उनका डिफरेंस निकाले, उसको टाइम से डिवाइड किए तो हमारा Average Force आया जो कि ऑलरेडी गिवन था, टाइम नहीं था, वहां से टाइम निकल कर आ जाएगा।
चलिए एक क्वेश्चन और है, वो भी कुछ ऐसा है, लेकिन इसमें वेक्टर का कुछ जो है फॉर्मूला वगैरह यूज होगा जो आपको ऑलरेडी पता होगा, जहां तक मैं उम्मीद करता हूं। यहां पर है बेटा ये बॉल ऑफ मास 100 ग्राम, यहां पर देखिए आपको जो है 100 ग्राम मास दिया गया है, moving towards batsman with speed 200 metre per second. After striking to bat, ball moves in perpendicular direction with its initial speed, then find average force exerted by bat on ball if time of contact is 0.02 second. मुझे पता है क्वेश्चन लॉन्ग हो गया, कुछ समझ में नहीं आया, एक बार और देखिए, एक एक लाइन करके पढ़ते हैं। यहां पर दिया हुआ है a ball of mass 100 gram, जो मास है बॉल का वो है 100 ग्राम, वो बैट्समैन यानी मूविंग टुवर्ड्स बैट्समैन की तरफ जा रहा है विथ स्पीड 200 मीटर पर सेकंड, उसी बॉल का स्पीड है 200 मीटर पर सेकंड, यानी इस डायरेक्शन में बॉल जा रहा है। इधर से तो बॉल नहीं आता है, कॉमन सेंस का बात है, इधर से बॉल जा रहा है। अब क्या हो रहा है कि जो बॉल है वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में भाग जाता है, यानी अगर बॉल ऐसे गया तो ऐसे भागा, देखिए अगर बॉल ऐसे गया तो ऐसे भागा, अगर मैं बोलूं नहीं बॉल ऐसे गया तो कोई दिक्कत नहीं, फिर ऐसे भागेगा। यानी ये बोल रहा है कि जो इनिशियल है उसका परपेंडिकुलर डायरेक्शन में हिट होने के बाद, यानी बॉल बैट में लगने के बाद वो 90 डिग्री में भाग रहा है, ठीक है, आपको यह ध्यान रखना है। और ये सब कार्यक्रम होने में समय लगा आपका 0.02 सेकेंड। अब बोल रहा है कि आप इसका Average Force निकालिए, यानी एक बैट्समैन को एक बॉल आया, हिट किया, ये बॉल 90 डिग्री में, मतलब जितना में आया था उसका 90 में भाग गया, ये बॉल का वजन इतना है, ये स्पीड से जा रहा था, तो बोल रहा है कि उसका Average Force क्या होगा, आपको टाइम वगैरह सब कुछ दिया हुआ है। फिर वही बात, इनिशियल और फाइनल का खेल खेलना पड़ेगा। इनिशियली अगर मैं बा, बात करूं तो इनिशियली हमारा बॉल है 100 ग्राम का, आपको पता है सीजीएस और एमके, सीजीएस और एमकेजी, ये तीनों में हमें ये अलग-अलग ध्यान रखना है कि अगर आपका सेंटीमीटर रहे तो ग्राम करना है, सेकंड करना है यूनिट। अगर आप मास मीटर में लेते हैं, सॉरी यहाँ सेंटीमीटर नहीं लेके अगर लेंथ को मीटर ले रहे हैं तो फिर आपको मास को केजी में लेना होगा, और फिर आपको यहां पर आपका जो जी है वो आपको बताता है सीजीएस में आपका सेंटीमीटर, ग्राम और सेकंड, और ये आपका है मास और ये केजी, और हम टाइम को लेना होगा यहां पर हमें मीटर में लेना होगा। अगर हम ऐसा करते हैं, अगर आपका ये, ये ग्राम है तो फिर हमको ये मीटर पर सेकंड नहीं लेना होगा, हमें ये सेकंड में लेना होगा। यानी तो हमें यहां पर क्या करना होगा, इसको हमें केजी में बदलना होगा। केजी में बदलने के लिए हम लोग 1000 से डिवाइड करते हैं। 1000 से जैसे आप इसको डिवाइड कीजिएगा तो आपका कैंसिल आउट हो गया, आ जाएगा 0.1 केजी।
यानी आप इसको 100 ग्राम का बॉल बोलिए या फिर 0.1 केजी बोलिए, सेम बात है। अब हम लोग इसको चेंज नहीं करेंगे, इसको हम लोग कर दिए केजी में, ये है मीटर में। अब देखिए हमारा ये है सेकंड में, यानी सेम यूनिट हो गया। अब हम लोग काम कर सकते हैं, मास को हम कर दिए 0.1 केजी, स्पीड को हम कर दिए 200 मीटर पर सेकंड, जो कि ऑलरेडी गिवन है। अब देखिए हमारा जो इनिशियल मोमेंटम है वो इनिशियल मास को हमारा इनिशियल वेलोसिटी से स्पीड से गुना करना है। चलिए मल्टीप्लाई करते हैं, 0.1 गुना 200 आपका निकल के आएगा, यहां से एक जीरो ये खाएगा, आपका आएगा 20 आई कैप। अगर आप आई कैप नहीं लिखते हैं कोई बात नहीं, क्योंकि हमें पता नहीं बॉल किस दिशा में फेंका गया, बट ये पता है कि इनिशियली जिस दिशा में फेंका गया उसके परपेंडिकुलर फाइनली भागा। ये हमें ध्यान रखना है कि जाना और वापस जाना ये दोनों में 90 डिग्री का एंगल है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए फिर अगर हम बात करें एवरेज, अगर मैं बात करूं कि ये जो है ये इधर जा रहा है और फिर कुछ देर बाद इधर, अगर मैं बोलूं इनका, आपको मैं अगर बोलूं कि दो ऐसे वेक्टर है, एक वेक्टर ऐसे एक वेक्टर ऐसे, अगर मैं बोलूं इसको आपको एडिशन करना है, ऐड करना है, तो आपको पता होगा हम लोग ऐड करने के लिए क्या करते थे, सब्ट्रैक्ट करने के लिए अगर आपको पूछा जाए तो आप लोग फॉर्मूला लगाए होंगे। हम क्या कर रहे हैं, एक वेक्टर से दूसरा वेक्टर को सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं। सब्ट्रैक्ट करने के लिए आप फॉर्मूला यूज करेंगे ये वाला, A square plus B square plus minus two A B cos theta. ये आपको बताया होगा वेक्टर में, जब हम लोग एक वेक्टर से दूसरा वेक्टर को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो A square plus B square minus two A B cos theta का फॉर्मूला यूज करते हैं। चलिए हमारा दोनों वेक्टर पता है, यानी इधर जो है, इधर जो पी इनिशियल है वो हम लोग निकाल चुके हैं, वो है 20, और फाइनली जाएगा तो भी 20, लेकिन अंतर यह डायरेक्शन का अंतर है, और यहां पर एंगल कितना है 90 डिग्री। हम लोग क्या करेंगे, यही फॉर्मूला लगाएंगे, A square plus B square minus two A B cos theta. चलिए लगा रहे हैं, ए स्क्वायर क्या है हमारा, अगर ये हमारा, अगर मैं बोलूं कि हमारा ये अगर 20 है तो ये माइनस बीस होगा, क्योंकि ये इसका दोनों का डायरेक्शन जो है वो अलग अलग है। हम लोग क्या करेंगे, 20 का स्क्वायर और ये 20 का स्क्वायर। अब जैसे आप कॉस 90 यहां पर बैठाएंगे तो आपका आंसर निकल के आएगा, यहां पर कॉस 90 होता है 0, साइन 90 होता है 1, कॉस 90 0। जैसे हम यहां बैठाएंगे तो ये वाला पूरा टर्म हमारा हो जाएगा 0, ये 0 हो जाएगा तो सिर्फ आपका ये बचेगा A square plus B square. चलिए हम लोग वही करते हैं, A square plus B square करते हैं, ये आपका 20 का स्क्वायर, ये 20 का स्क्वायर, इसको आप करते हैं 400 और ये 400। इधर वाला टर्म कहाँ गया, ये 0 हो गया, क्योंकि कॉस 90 क्या होता है 0। अब देखिए इसको और अगर आप आगे और सॉल्व करते हैं, ये हो जाएगा आपका 20 रूट टू, यहां से हम 20 निकाल रहे हैं। अब कैसे चेक कीजिएगा कि इससे ये निकाले, इसको अगर आप गुना, इसको इसी से अगर आप मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपका निकल के आएगा ये। अब देखिए हमारा डेल्टा पी निकल के आ गया, यानी हमारा जो है वो मोमेंटम का डिफरेंस निकल के आ गया। Average Force के लिए हमें क्या करना है, उसको टाइम से डिवाइड करना है इसी को।
हम लोग Average Force यहाँ निकाल रहे हैं, इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, यही हमारा मोमेंटम है, मोमेंटम का डिफरेंस है, उसको टाइम से डिवाइड करना है। टाइम ऑलरेडी आपको गिवन है और हम लोग 20 रूट टू डिवाइडेड बाई 0.02 कर रहे हैं, तो आपका यहाँ पर निकल के आ जाएगा, यहाँ पे 0.02 हम इसको कर सकते हैं 2 बाई हंड्रेड, ये 100 आपका ऊपर चल जाएगा, तो 100 गुना 20 गुना रूट टू, टू से आप काटते हैं, ये आपका 20, ये आपका निकल के आ जाएगा 10, यानी इसको अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो थाउजेंड, थाउजेंड गुना रूट टू, रूट टू का वैल्यू होता है आपका ये। इसके बाद आगे भी वैल्यू है, लेकिन हम लोग 3 कैलकुलेट करते हैं, कैलकुलेशन के लिए सिंप्लीफाइड करने के लिए 3 लिया जाता है। ये 1 4 1 न्यूटन हुआ। बच्चों इस क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा लेंदी है, बट आपको ध्यान रखना है, इस प्रकार का क्वेश्चन आते रहते हैं। आपको ध्यान ये रखना है, सिंपली आपको इनिशियल निकालना है, फाइनल मोमेंटम निकालना है, डिफरेंस निकालना है और टाइम से आपको डिवाइड कर देना है, वही आपका Average Force. लेकिन physics का तो यही खेल है, कहाँ से क्या कॉन्सेप्ट आएगा कुछ पता नहीं, आपको हर चीज याद रखना है। ये या मैं, मैं यहाँ काट दिया, उसका मतलब ये नहीं कि ये फॉर्मूला गलत है, ये फॉर्मूला वेक्टर का है, कॉस, वहां पर कॉस का वैल्यू 90 का वैल्यू कॉस 90 जो है जीरो हो जाता है, इसीलिए मैं यहाँ पर इसको काट दिया। जब हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, हम ये फॉर्मूला लगाएंगे, ये फॉर्मूला लगाएंगे, हम सिंपल तो सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते कि 20 आई कैप 20 आई कैप माइनस हो गया जीरो हो गया, 40 आई कैप में 20 आई कैप अगर हम माइनस करेंगे तो 20 आई कैप हो जाएगा। ये हमारा अलग अलग डायरेक्शन में, इसको माइनस करने के लिए हमें वेक्टर का हेल्प लेना होगा और वेक्टर का हेल्प लेने के लिए हमारा ये फॉर्मूला आएगा। ठीक है बच्चों, आप लोग इसको नोट डाउन कीजिए और इस प्रकार का कुछ और सवाल है, कुछ और थ्योरीज है, हम लोग समझेंगे, फिर सवाल करते रहेंगे। आज के लेक्चर तक यही तक। थैंक्स बच्चों।